Hello friends, welcome back to my channel. आज फिर से मैं लेकर आया एक नए ब्लॉग में आपका स्वागत है। आज जो मैं बनाने जा रही हूँ chunomach, इसको हम बंगालीज़ में chunomach बोलते हैं। इस साउथ अफ्रीका में ये ऐसे पैकेट में आते हैं, फ्रोज़न आते हैं। मैं आपको दिखाती हूँ, चलो खोल के। ये ऐसे फ्रोज़न आते और ये fish मैंने इसमें से थोड़ा सा निकाल लिया है, इसको ब्रेक करके। ये बांग्लादेश से एक्सपोर्ट होता है यहाँ पे। तो मैं अब इसको marinate करूँगी नमक और हल्दी के साथ। इसे नमक और हल्दी के साथ marinate कर लिया है। इसके लिए आपको कढ़ाई बहुत तेज़ गरम करनी होती है। देखो जैसे मेरे कढ़ाई से धुआं निकल रहा है, ऐसे गरम करनी होगी। उसके बाद मैं इसमें डालूँगी सरसों का तेल। उस सरसों को ते सरसों के तेल को बहुत अच्छे से चारों तरफ फैला लेना है ताकि जो ये मछली है ना वो चिपक ना जाए। जब ये मछली बहुत ज़्यादा चिपक जाती है, बहुत छोटी मछली है ना, तो ये चिपकने के चांसेस बहुत ज़्यादा है और इसको घिस के उठाने जाओ तो ये टूट जाते हैं। तो एकदम गरम गरम कढ़ाई में इसको डालना है, गरम तेल में, ताकि अच्छे से मतलब चिपके नहीं, वो निकल के आए अच्छे से। देखो देखो मैंने गरम कर लिए थे, इस वजह से बहुत मतलब चिपक तो रहे हैं पर बहुत नहीं चिपक रहे हैं। देख पा रही हो मेरी जो oil थी वो इसमें वो सोक हो गया है और ये एक साइड मतलब बहुत अच्छे से पकने देना है, फिर पलटना है दूसरी साइड। देखो मैं कितने आराम से इसको पलट रही हूँ और ये कितने अच्छे से मैंने बहुत अच्छे से गर्म कर लिया ना, इस वजह से वो अच्छे से निकल भी आए बहुत अच्छे से। बहुत ध्यान से इसको फ्राई करना पड़ता है। बहुत छोटी मछली है ये एकदम, बट ये हेल्थ के लिए बहुत अच्छी है, आइज़ के लिए तो बहुत ही अच्छी है, बहुत healthy है। ये fish अब अच्छे से फ्राई हो गई। अब मैं उसको निकाल लूँगी एक बाउल में अलग से। अब उसी कढ़ाई में, इस कढ़ाई को धोने की ज़रूरत है नहीं, उसी कढ़ाई में मैं फिर से अराउंड एक चम्मच जैसा सरसों का तेल डालूँगी। कढ़ाई को तेल डाल के अच्छे से गरम कर लिया। अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक गोटा सूखी मिर्च, थोड़ा सा साबुत जीरा। अब मैं इसमें ऐड करूँगी प्याज, कटे हुए प्याज। आप बारीक भी काट के डाल सकते हो, लंबे भी slice करके कैसे भी डाल सकते हो। इसमें ऐड कर रही हूँ शिमला मिर्च, लाल, हर, हल, हरा और पीला। आपके पास अगर शिमला मिर्च नहीं है आप आराम से उसको स्किप कर सकते हो, सिर्फ प्याज और tomato के साथ अदरक लहसुन का पेस्ट के साथ आराम से बना सकते हो। बट मेरे पास थी और कलर थोड़ा टेम्पटिंग लगता है, देखने में अच्छा लगता है, इस वजह से मैंने डाल दिया। इसको अच्छे से फ्राई कर लेने के बाद अब मैं इसमें डालूँगी एक चम्मच अदरक का पेस्ट, एक चम्मच लहसुन का पेस्ट।
उसको अच्छे फ्राई हो गया तो अब मैं डाल रही हूँ। अगर आपके पास अदरक लहसुन का पेस्ट भी नहीं है तो आप उसको भी स्किप, सिर्फ tomato और प्याज के साथ भी सरसों के दे के आराम से बना सकते हो। अब मैंने इसमें ऐड किया हाफ tomato और एक हरी मिर्च काट के। अगर आप तीखा ज़्यादा पसंद करते हो तो आप अपने हिसाब से मिर्च डालना, आप ग्राइंड करके भी मिर्ची डाल सकते हो। मसाले अच्छे से फ्राई हो गए हैं। इसमें अब मैं ऐड कर रही हूँ एक चम्मच Salt, थोड़ा सा हल्दी, एक चौथाई चम्मच जीरा पाउडर और एक चौथाई चम्मच धनिया पाउडर। उसको देखिए भी अच्छे से फ्राई कर लेना है ताकि मसाला बहुत अच्छे से फ्राई हो जाए, उसमें कच्चा स्मेल वो ना आए। अच्छे से फ्राई होने के बाद मैं इसमें ऐड करूँगी थोड़ा वो सरसों, पिसा हुआ सरसों। आप इसमें कोई भी सरसों यूज़ करते हो, सफ़ेद सरसों, काला सरसों, और अगर आप ऐड करना चाहो खसखस पीस के तो वो भी आराम से ऐड कर सकते हो, बट आज मैंने सिर्फ सरसों से बनाया था। मैंने काला सरसों लिया था, उसको फाइन पेस्ट बना लिया था। उसको अच्छे से जब तक ना वो oil छोड़ दे तब तक उसको फ्राई कर लेना है। तो अच्छे से ये फ्राई हो गए हैं सरसों के साथ भी। अब मैं इसमें डालूँगी थोड़ा सा पानी ताकि वो अच्छे से मिक्स हो जाए। और चावल के साथ खाना है तो बिना पानी के आप एकदम सूखे सूखे तो खा नहीं सकते हो। उसको पानी डाल के वो अच्छे से अब इसमें भी तब तक उबाल आने तक इसको छोड़ना है। मैंने थोड़ा और पानी ऐड किया क्योंकि मुझे लगा पानी थोड़ा कम हो रहा है, तो मैंने और थोड़ा पानी ऐड करके इसको थोड़ी देर चला लिया और उबाल आने तक इसको रखा। अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी जो मैंने फ्राई कर रखे थे छोटी मछलियाँ, उनको। उनको ऐड करने के बाद भी आपको बहुत अच्छे से मसाले के साथ इनको हल्के हाथों से मिला लेना है और थोड़ी देर चला ले, मतलब उबाल आने तक उनको भी अच्छे से रखना ताकि मछलियों के अंदर भी जो मसाले का टेस्ट है वो जाए। तो मेरे बन ऑलमोस्ट बन गए हैं, ये तैयार हो गए मेरे बन के। अगर आपको भी अच्छी लगी हो आप भी ट्राई करना घर पे, बहुत healthy है।
आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो फ्रेंड्स प्लीज़ एक लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलती हूँ एक नए ब्लॉग में नए दिन में, तब तक के लिए bye. Thank you for watching.